दोस्तों नमस्कार, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। 100 पढ़ा ना एक प्रतापगढ़ा, पढ़ा तो फिर दैयों से पढ़ा। दोस्तों आज मैं जो आपके लिए वीडियो लाया हूँ कि ये सैमसंग की TOP LOAD washing machine है और आज हम इसका फुल वायरिंग आपको बताते हैं कि इसका फुल वायरिंग कौन तार कहाँ पे लगता है, इसकी हम आपकी पूरी जानकारी देंगे। तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे देखिए पूरी पीसीबी खुली हुई है, सारे कनेक्टर निकाले हुए हैं और मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा कि इस वॉशिंग मशीन से कौन सा वायर कहाँ लगा हुआ है। पूरा खुला हुआ है। हम पीछे चलते हैं और यहाँ पे आपको दिखाते हैं। तो सर्वप्रथम आपको बताते हैं कि इसकी जो पहले ये आपकी मेन लीड हो गई, ये देख रहे हैं यहाँ पे मेन लीड हो गई, ये रेड और ब्लैक इस कनेक्टर पे लगे हैं। यहाँ पे एक वाइट है और ब्लैक कलर का वायर है। ये वायर सामने आ रही है, सामने अभी आपको हम दिखाते हैं। सामने ये जो आप देख रहे हो, ये देख रहे हो वाइट वाली वायर, ये मेन वायर हो गई और एक ये ब्लैक देख रहे हो, ये हमारा न्यूट्रल हो गया जो वहीं से आ रहा है। ठीक है, अब हम ये न्यूट्रल हो गया और एक वायर ये हो गई मेन जो फेस है, ये दो वायर हो गई हमारी। अब यहाँ का जो वायर है एक दिख रहा है पीले कलर का, पीले कलर का वायर दिख रहा है। अब हम आगे चलते हैं, पीले कलर का ये वायर है, यहाँ पे देख रहे हैं, ये वायर सीधा हमारे जाके ये मोटर देख रहे हैं, इस मोटर पे कनेक्शन होता है, यानी कि ये तो ये वायर है। तो अब हम सर्वप्रथम आपको ये नीचे की वायर बताता हूँ। ये नीचे वायर समझिए, ये वायर सीधा हमारा, ये देख रहे हो, ये सीधा हमारा यहाँ पे पंप लगी होती है और मोटर लगी है। दोस्तों ये वही मोटर है जो ऊपर से ये वायर आया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये तीन वायर यहाँ पे हैं अभी। हम इसको पूरा आपको विस्तार से दिखाते हैं।
एक बार वायर को खोल लेता हूँ तब आप आसानी से समझोगे। तो जैसे हमारे प्रभाकर पांडे जी बोले थे कि सर एक वीडियो और बनाओ फुल वायरिंग का, तो आज मैं इस फुल वायरिंग का ही वीडियो बना रहा हूँ। अभी ये वायर जो हम 4 वायर का कनेक्टर लगाते थे जो पीसीबी से दिखा रहे थे अभी हम आपको, ये वही वायर वहाँ से 4 वायर आई हुई हैं। थोड़ा इसको आसानी से हम साफ़ कर देते हैं, तब पता चलेगा आपको कि हाँ सही इसमें क्या है। तो दोस्तों हम जो भी वीडियो बनाते हैं बिल्कुल परफेक्ट वीडियो बनाते हैं और बिल्कुल चेक करके बनाते हैं। भले थोड़ा समय लग जाता है ज़्यादा या थोड़ी वीडियो लंबी हो जाती है, तो समझाने के लिए ही लंबी वीडियो होती है हमारी। ऐसा नहीं है कि हम लंबी वीडियो बनाते हैं, लेकिन वो बन जाती है। अगर आपके समझ में न आए हमारा समझाना तो फिर बेकार हुआ वीडियो बनाना। इसीलिए हम जो भी वीडियो बनाते हैं बिल्कुल परफेक्ट बनाते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। अब यहाँ पर हाँ, अब ये इतना खुल गया। अब ये तो वायर यहाँ पे बंधा होता है क्योंकि जो एक्स्ट्रा वायर होता है यहीं पे बांध दिया जाता है। अब यहाँ पे मोटर पे जो थोड़ा सा हम टेप छील देते हैं तभी तो आपको पता चलेगा। हम यहाँ पे थोड़ा और टेप निकाल देते हैं क्योंकि ऐसा लग रहा है कि जैसे आपको जब समझ में नहीं आए तो फिर क्या फ़ायदा है, तो हम थोड़ा सा और टेप को काट देते हैं। जब टेप को काटेंगे तभी इसमें दिखेगा कि हाँ या सही है कि गलत है। छील देते हैं हम टेप को सही तरह से। बस अब इतनी ज़रूरत नहीं, बस थोड़ा सा और निकालते हैं। अब यहाँ पर वायर साफ साफ दिखने लगा है। ये तो वायर बंधा होता है, जो हमारी एक्स्ट्रा वायर होते हैं, तो यहीं पर इसको हम लपेट देते हैं सही तरह से कि कहीं ये ज़्यादा इधर उधर ना लगे। अब यहाँ पे देखिए जो चारों वायर दिखाई दे रही हैं, साफ साफ चारों वायर दिखाई दे, और थोड़ा सा निकाल देते हैं क्योंकि जो हमारा ड्रेन पंप से वायर आया हुआ है वो भी आपको कंफर्म हो जाए दिखा दूं, क्योंकि मैंने वहाँ तो बता दिया था और यहाँ भी आपको बता देता हूँ। बस छिल गया, थोड़ा सा और इधर कर देते हैं।
बस पूरा कनेक्ट हो गया। अब ये देखो हो गया, पंप पे 2 वायर हैं और 3 वायर हमारे मोटर पे हैं। अब आराम से दिखने लगा। अब देखिए कि जो हमारा कनेक्टर है तो अभी इसको हम अलग अलग कर दिए हैं। अब ये वही कनेक्टर था जो अभी आपको हम दिखा रहे थे ऊपर 4 वायर का। देखो red, black, blue and white. तो आप पहले ये वहाँ पे येलो होता है, फिर उसके बाद ये वाइट बन जाता है। ये वही से आया हुआ है। अब यहाँ पे देखेंगे ये पंप का कनेक्शन हमारा है। पंप पे येलो वायर और ब्लैक वायर है। ब्लैक वायर सीधा पीसीबी से आता है जो अभी हमने आपको दिखाया था, और ये हमारा येलो वायर है जो मोटर के कॉमन से आया हुआ है। ये देखिए वाइट वायर में ही ये येलो वायर जुड़ा हुआ है। बिल्कुल समझ गए होंगे आप, यही वायर है। अगर ये चूहा काट देता है तो आप समझ लेना कि ये जो हमारा येलो वायर है ये हमारे मोटर के कॉमन से जुड़ा हुआ, और ये ब्लैक वायर सीधा पीसीबी से आया हुआ है। अब इसमें 2 ब्लू हैं, 2 ब्लू यानी कि एक जो पतला वाला वायर है ये हमारे कैपेसिटर से आया हुआ है, और जो एक ब्लू आया हुआ है ये सीधा हमारा पीसीबी से आया है, जो अभी मैंने आपको ऊपर दिखाया हुआ था। ये देखिए, ये यहीं से फिर कनेक्टर इसमें जुड़ जाता है तो जाके सीधा पीसीबी पे चला जाता है। अब उसके बाद 2 रेड हैं, एक रेड पतला वायर है कैपेसिटर का आया हुआ है, वहीं पे जुड़ा हुआ है, ये देखिए। और सीधा जो मोटा वाला रेड है सीधा हमारा पीसीबी को यहीं से होकर पीसीबी पे चला जाता है। ये देखिए यहाँ पे देखो रेड वायर हो गई, कंफर्म हो गया। अब हम फिर अब अभी बच गया वाइट वायर, वाइट दिख रहा है ना यहाँ साफ साफ। अब वाइट वायर देखो मोटर के बीच में लगा हुआ है, ये हमारा कॉमन वायर हो जाता है। और यहाँ पे एक हम पीला वायर यानी कि येलो वायर जुड़ा हुआ है, सीधा ये पंप को चला जाता है। तो ये 6 वायर हो गए। तो पहले ब्लू वायर, पहले सप्लाई ब्लू पर आती है, फिर सप्लाई रेड पे जाती है, तो उसी तरह हमारा मोटर घूमती है। और अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। और इसकी जो वायर आती हैं, मान लीजिए चूहा काट देता है वायर, तो आप नहीं समझ पाए, मैं बता रहा हूँ आपको। ये वायर है, ऊपर आते हैं, ये यहाँ पे 4 वायर हो गई, इसमें 4 वायर हैं, ब्लैक और रेड, ब्लैक और रेड। और यहाँ पे एक व्हाइट वायर है, जो व्हाइट आगे जाके ये येलो बन गई, और एक ब्लैक वायर है, ब्लैक ब्लैक ही है। अब ये वायर जो आउट हो रहा है, ये वायर सीधा पीसीबी से आते हैं। पीसीबी पे हम दिखाते हैं कहाँ लगा हुआ है। ये एक हमारा ये वायर वाले येलो है, जो मोटर पे सीधा मोटर के पहुंचता है कॉमन पे। ये हमारा येलो वायर है। और ये दो वायर ब्लू एंड रेड ये मोटर के दोनों वायर पे होते हैं, जहां पे हम कैपेसिटर लगाते हैं दो वायर। इसमें दिख रहा है, देखो पहले ये दिख रहा है रेड, ये वायर सीधा हमारे अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आते हैं, ये जो रेड वाला है हम आगे आपको दिखाते हैं। सीधा हमारे जाके यहाँ प्रेशर सेंसर, ये देख रहे हो ना, यहाँ पे वायर आता है और यहीं से ही एक वायर लिफ्ट होता है जो हमारा सीधा ये डोर स्विच पे चला जाता है। यहाँ से वायर आया जो अभी दिखाए थे, एक वायर आया और एक यहीं से उठ के ही ये हमारा इस स्विच पे चला गया। और एक और दिखाता, एक वायर यहाँ फिर पीसीबी पे चलते हैं, एक वायर यहाँ पे ब्लू ये है जो थोड़ा ग्रीन कलर का दिख रहा है। हाँ, ये दूसरा wire, number 2 wire, number 2 wire हमारा जाके ये स्विच पे लगा हुआ है, ये डोर स्विच पे पहुंच गया। यानी कि अब हम आगे बढ़ते हैं, फिर यहां आते हैं, यहाँ पे येलो वायर लगा हुआ है, येलो वायर देख रहे हो, हाँ ये येलो वायर। और तो तीसरा वायर येलो वायर है, तीसरा येलो, तीसरा वायर और एक ब्लू वायर, ये वाला, ये और ये वायर, ध्यान से देखो, तीसरा वायर, ये तीसरा वायर है और एक जो लास्ट में वायर है ब्लू, ये वायर लगा हुआ है। यहां पे आपको दिखाते हैं हम, यहां पे देखेंगे ये वायर है, ये दोनों येलो ब्लू वायर हैं। ये हमारा वायर यहाँ पे देखोगे ये ऐसे लगा होता है, ये वायर यहाँ पे एक सेंसर लगा होता है। जब गेट उठाएंगे ना तो यहाँ पे एक सेंसर लगा होता है जो गिरने पे ये सेंस करता है। तो ये वायर यहाँ कंप्लीट हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब बचा हमारे पास दो वायर, दो वायर बचा, यानी कि 4 नंबर और 5 नंबर, 4 नंबर 5 नंबर वायर, 4 नंबर और 5 नंबर, ये सीधा हमारे प्रेशर स्विच के जाता है। तो 4 नंबर जो वायर है, 4 नंबर देख रहे हैं, ये 4 नंबर और 5 नंबर ये सीधा हमारे प्रेशर स्विच को चले जाते हैं। हम आपको यहाँ दिखा रहे हैं, ये हमारा प्रेशर स्विच है। तो एक वायर ये हो गया और एक वायर ये हो गया। ये यहीं पे देखो वायर देखो, तो ये हमारा वायर इधर साफ साफ दिख रहा है। तो 4 नंबर और 5 नंबर, ये हमारा 4 नंबर वायर था पीसीबी पे, ये 5 नंबर वायर था। ये कंप्लीट हो गया। अब हमारे पास बच गया इनलेट वाल। ये हमारा इनलेट वाल है। इनलेट वाल की जो सप्लाई आती है, इसका जो वायर है एक यहाँ पे, आगे हम पीसीबी की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे ये लगा हुआ है एक, ये ब्लू वाला सीधा हमारे इनलेट वाल पे चला जाता है। यहीं पर ये इनलेट वाल दिख रहा है और इनलेट वाल को ये इनलेट वाल, ठीक है, ये वायर हमारा इनलेट वाल पे चला गया है। ये देखिए ये इनलेट वाल हो गया है और ये वहां से फेस मिल जाता है, यानी कि ये सीधा पीसीबी के जो हमारा व्हाइट वायर होता है, यहाँ दिखाते हैं, इधर आ जाइए, ये इस वायर में जुड़ा होता है। इस वायर में जो हमारा लाइन आता है इस वायर में जुड़ा होता है। तो इस प्रकार से सारे कनेक्शन आपको बता दिए गए हैं। ये वाला जो जैक है, ये जैक जो 4 तार वाला, ये बिल्कुल खाली पड़ा है। और ये खाली कहाँ पड़ा है हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये 4 पिन वाला है, ये इसका खाली पड़ा हुआ है, इसका फिलहाल इसमें कोई काम नहीं है। तो आपका ये प्रेशर सेंसर हो गया, ये डोर स्विच हो गया, ये आपका इनलेट वाल्व हो गया और ये आपकी मेन सप्लाई के कनेक्टर हो गए। यहाँ पे पूरा मोटर का कनेक्शन यहीं से जा रहा है पीसीबी से। ये हमारा डूर सेंसर का हो गया। तो ये यहाँ पे पूरा कनेक्शन हो गया। तो जब भी अगर कोई यहाँ पर चूहा वायर काट दे तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप फटाक से यहाँ पे आए, यहाँ पे चारों वायर के कनेक्शन आपको बता, यहाँ पे देखेंगे पीसीबी वायर गया है। ये वायर मोटर के दोनों वायर पे बनते हैं, जहाँ पे मोटर का दोनों कैपेसिटर लगाया जाता है। ये दो वायर होते हैं, क्योंकि मोटर पे लेफ्ट राइट पे वो वोल्टेज सप्लाई देता है तो मोटर हमारी उल्टा सीधा चलती है। और एक जो ब्लैक वायर है ये हमारे चला जाता है पंप को, सीधा पंप पे पहुंच जाता है। और एक जो येलो वायर है ये हमारी मोटर का कॉमन पे पहुंच जाता है, ठीक है। और इसी मोटर के कॉमन से ही एक वायर हमारे उठ के सीधा पंप में चली जाती है।
तो दोस्तों आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, हमने जो आपको पूरा वायरिंग दिखाया है तो आप बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अगर कोई समझ में ना आ रही हो तो आप फिर से पूछ सकते हैं। तो ये हमें पूरा यकीन है कि आपको पूरा इसका डिटेल पता हो गया होगा, तो आपको यहाँ पे कोई भी परेशानी नहीं होगी। मैंने आपको पूरा डिटेल से बता दिया है। तो दोस्तों आपने हमारी वीडियो देखी, वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।